हेलो लवली buddies, तो वेलकम बैक। ये इस ड्रामे का लास्ट पार्ट है। तो सेलचन को अपने सीईओ की तरफ से परमिशन मिल जाने के बाद सेलचन सियोनवो को बताता है, मैंने इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर लिया है, तो तुम अब इस जगह से हमारे दरमियान से दफा हो गए। तो वो भी हंसकर बोलता है, मुबारक हो, पर मैं नहीं जा रहा हूँ, इस बात को भूल जाओ। और फिर सेलचन बेचारा अपना दांत काटता रह जाता है। फिर सब मिलकर अच्छे से प्रैक्टिस करने लगते हैं और प्रैक्टिस के बाद बहुत ज्यादा हैप्पी थे कि उन्होंने बहुत अच्छे से किया है सब कुछ। इधर जूसू को भी पता चल जाता है कि मैन इन ब्लैक यानी कि सेलचन का ऑफिशियल ग्रुप भी इनके शो पर परफॉर्म करने के लिए रेडी है। वो तो उछल उछल कर आसमान को हाथ लगा रहा था कि मुझे पहले ही पता था सेलचन कोई छोटी मछली थोड़ी न है, इसके पीछे सब मछलियां भी फंसेंगी। जिस पर इस शो की राइटर उससे पूछती है, अब तो सेलचन परफॉर्म करने वाला है, तो फिर क्या हम बाकी लोगों की डॉक्यूमेंट्रीज वाला काम छोड़ दें? तो जूसू बोलता है कि अभी नहीं, मुझे इनमें से कुछ और इंटरेस्टिंग चीज मिली है। तो राइटर पूछती है कि वो क्या? तो वो बोलता है कि जहाँ पर वो लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं वो जी हान का घर है। तो बोलता है कि मैं उसकी स्टोरी को भी साथ में कवर करूंगा और शो पर चलाऊंगा, लोगों का इंटरेस्ट बढ़ेगा। जिसकी इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करने के लिए उसने अपने एक बंदे को लगा रखा था, वो उसे नीचे अब बुला रहा था इन्फॉर्मेशन देने के लिए। जुसू को फिर उससे पता चलता है कि जिस रोज एडम की कार का एक्सीडेंट हुआ था, इससे पहले पार्टी खत्म करके बाहर निकलते हुए कोई लड़की इसका वेट कर रही थी। मतलब वो मिनसे की मोम के बारे में बात कर रहा था और बताता है कि उसने एडम को एक सीडी दी थी। इधर एडम को भी सारा सीन याद आ रहा था कि मिनसे की मोम उसके पास आई थी और उसने मिनसे के डैड का पुराना सॉन्ग उनको बताए बिना एडम को किसी वजह से दिया था। इन दोनों के बीच में हल्की फुल्की नोक झोंक भी हुई थी। एडम के जाते ही उसकी स्टूडेंट इसको आगे से जाकर लिफ्ट मांग लेती है, मगर एडम के माइंड में मिनसे की मोम को लेकर चीजें चल रही थी। वो इसे लाइक करता था पर मिनसे की मोम उसके डैड को लाइक करती थी। इस बीच में एडम की कार का एक्सीडेंट हो गया था, जिसमें एडम की स्टूडेंट की तो डेथ हो जाती है पर एडम बच जाता है। जूसू सारी स्टोरी सुनकर बोलता है, स्टोरी एकदम मस्त है, सच में सब लोगों को काफी ज्यादा मजा आएगा, इसे मैं जरूर शो में डालूंगा। फिर जूसू इस राइटर को मिनसे के बारे में जानकारी इकट्ठी करने के लिए उसके स्कूल में भेजता है। वो सब लोगों से इसके बारे में बारी बारी पूछती फिर रही थी, जिसे हायरन दोबारा से देख लेती है, जाकर माजून ही को बताती है और बोलती है वो जूसू को बच्चा मिनसे के पीछे पड़ा हुआ है, उससे बोला भी था कि मैं सेलचन की गर्लफ्रेंड हूँ। और साथ में शिंजे माजून ही को बताता है कि वो सिर्फ और सिर्फ मिनसे के बारे में पूछती फिर रही थी, उसने कलर बार के किसी और मेंबर के बारे में एक चीज भी नहीं पूछी। जिस पर माजून ही बोलता है कि सेलचन के राजी होने के बाद भी मुझे लगा कि वो सब कुछ छोड़ देंगे, मगर लगता है कि वो मानने वाला नहीं है। फिर माजून ही जूसू को स्कूल में अपने पास बुलाता है और उससे पूछता है कि वो ये सब कुछ क्यों कर रहा है, जिस पर जूसू उसे बताता है कि उसे मिनसे की और एडम की स्टोरी बहुत मजे की लगी है, तो मैं खुद को रोक नहीं पाया, तो मैंने सोचा कि मैं इनको भी शो में डाल ही दूं शो को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए। पर माजून ही इसे वार्न करता है कि इस सबसे दूर रहो, तुम्हें जो चाहिए था वो मिल गया है। मतलब सेलचन तो बाकी इस बैटल में किसी किस्म की उंगली घसेड़ने की जरूरत नहीं है तुम्हें, समझे। और जूसू भी अच्छे से समझ जाता है कि क्राउन प्रिंस यानी कि माजून ही से पंगा इज नॉट चंगा।
इधर सियोनवो बाहर निकलकर मिनसई और शिनहाओ दोनों को प्रैक्टिस पर साथ चलने को बोलता है, जिसे देखकर सियोलचन मिनसई का हाथ पकड़कर साथ ले जाने लगता है कि ये प्रैक्टिस नहीं करेगी, मेरे साथ जाएगी। फिर मुड़कर सियोनवो के पास आकर पूछता है, आपस की बात है, कभी अपनी गर्लफ्रेंड को घर ले गए हो? और इसे खामोश देखकर दोबारा मिनसई का हाथ पकड़कर उसे अपने घर ले जाता है और अपनी मोम को बताकर सीधा उसे रूम में ले जाता है। उसकी मोम भी क्यूरियस थी, फौरन जूस लेकर रूम में पहुँच जाती है, क्योंकि इससे पहले सियोलचन कभी किसी दोस्त को घर तक नहीं लेकर आया था। मिनसई अपनी जगह पर नर्वस थी। इधर आंटी छुप छुप कर इनकी बातें सुनना चाहती थी, पर सोलचन उनके सारे प्लान पर पानी फेंक देता है, मतलब कि जाकर उस डोर को बंद कर देता है जो कि उसकी मोम ने थोड़ा सा बातें सुनने के लिए खुला रखा था। इधर सोलचन की मोम दोबारा से जाकर जल्दी से केक्स लेकर पहुँच जाती है। मिनसई दोबारा इन पर झपट्टा मार लेती है, जिसे देखकर वो हैरान होती है। तो सोलचन के इशारे पर उसकी मोम को फिर दोबारा से बाहर निकलना पड़ता है, पर वो बेचारी अपनी आदत से मजबूर थी। फिर थोड़ा सा डोर खुला छोड़कर बातें सुनने की कोशिश कर रही थी कि सर्जन पूरा डोर खोलकर बोलता है कि मोम सीधे अंदर ही आ जाए, फिर मतलब क्या। तो थोड़ी देर के लिए आए बाएं शाएं करने के बाद तो उसकी मोम को बताना ही पड़ता है। फिर बता देती है कि वो असल में मैंने एक बुक में पढ़ा था कि जब आपका बेटा अपनी गर्लफ्रेंड को घर लाने लगे तो उसकी मोम को समझ जाना चाहिए कि उसका बेटा अब बड़ा हो गया है। तो सर्जन बोलता है मोम ये मेरी गर्लफ्रेंड नहीं है, और जल्दी से डोर बंद करके उनको बाहर निकाल देता है। इधर मिनसई उस दिन सर्जन की इस पर्ची पर बनाए गए कार्टून को पोर्ट्रेट में लगा देख लेती है, पर सर्जन उस पर बात नहीं करना चाहता था। इधर मिनसई उसके टेबल पर शीप डॉल देखकर उसे वापस मांगती है, तो वो बोलता है इसे वापस रख दो, तुमसे बोला था कि अगर तुम्हारा बॉयफ्रेंड होगा तो वापस करनी होगी, तो जल्दी से वापस रख देती है। फिर इसकी फैमिली पिक्चर को देखते हुए इससे बताती है कि तुम बिल्कुल अपनी मोम की डिट्टो कॉपी लग रहे हो। फिर सर्जन इसे एक सॉन्ग सुनाता है कि मैंने इससे पहले कभी किसी के सामने नहीं सिंग किया, बल्कि स्पेशल तुम्हारे लिए लिखा है और तुम्हारे सामने सिंग कर रहा हूँ। फिर वो मिनसई को वापस उसके घर तक छोड़ने जाता है। सर्जन घर वापस आकर सोच रहा था कि इसे मिनसई से पूछना चाहिए था कि इसे सॉन्ग सिंग करते हुए ज्यादा अच्छा कौन लगता है, क्या सियोन वो या फिर मैं। फिर सर्जन हैप्पी हैप्पी अपनी मोम को बताता है कि मेरी गर्लफ्रेंड बोल रही थी कि मैं बिल्कुल आपकी तरह दिखता हूँ, जिस पर इसकी मोम भी सुनकर काफी ज्यादा हैप्पी हो जाती है। फिर इसकी मोम इसके पास आकर इसे चाइल्डहुड में यतीम खाने छोड़ जाने पर सॉरी बोलती है कि इस समय मैं माँ नहीं बनना चाहती थी, तो इनको गुस्सा आया हुआ था कि इन्हें बेबी नहीं चाहिए। पर कुछ समय बाद वो सर्जन को जिस फैमिली ने इसे अडॉप्ट किया था इसे वापस ले आई थी, और इसी बात पर सर्जन इनसे नाराज भी था। और अब सब सच सुनने के बाद वो नॉर्मल हो जाता है। और फिर इसकी मोम इसे बताती है कि तब से अब वो सर्जन से सबसे ज्यादा लव करती है। इधर जूसू ने कलर बार के सॉन्ग को रिजेक्ट कर दिया था, जिसके लिए वो लोग प्रैक्टिस कर रहे थे और स्टेज पर परफॉर्म करने वाले थे। फिर डॉग को इनको जाकर बताती है कि कोई और चारा नहीं है, जान लगा दो, फाइव दिन है, नया सॉन्ग बनाओ, इसको रीअरेंज करो और प्रैक्टिस करो, स्टेज पर जाओ, इसके सिवा और कुछ नहीं हो सकता है। सर्जन अब दोबारा से नए सॉन्ग को लिखने पर लगा हुआ था। वेन कोरिया वापस जाने से पहले आखिरी बार एडम से मिलने आता है। एडम की कार में जिस लड़की की डेथ हुई थी जिसके सपने भी अक्सर एडम को तंग करते थे। वो वैन की बड़ी बहन थी जो कि थाईलैंड से कोरिया में एक बड़ी सिंगर बनने आई थी और एडम की स्टूडेंट थी। और फिर एडम इसकी डेथ के बाद वेन की फैमिली के लिए रकम भेजा करता था। वेन इसे बोलता है, हम सबने तुम्हें माफ कर दिया है, अब तुम्हें हमारे लिए पैसे भेजने की भी जरूरत नहीं है। तुम्हारी रकम से मैंने अच्छे कॉलेज में एजुकेशन हासिल कर ली है जो कि मेरी बड़ी बहन का सपना था, तो उसने भी तुम्हें माफ कर दिया है। अब बस तुम खुद को जल्दी से माफ कर दो और मजीद गिल्ट में रहने की जरूरत नहीं है। एडम इसकी बातें सुनकर फिर फूट फूट कर रोने लगता है। सेल्चन जो कि इनके ग्रुप के लिए काफी ज्यादा मेहनत कर रहा था, मिंसी उसे ट्रीट करने के लिए एक रेस्टोरेंट में ले जाती है जहाँ पर उसे केक खिलाती है ताकि वो अच्छे अच्छे से सॉन्ग को जल्दी जल्दी कंप्लीट कर सके। सेल्चन उसके हाथ से केक खाकर पूछता है, कहीं तुमने ये सेओनवो को भी तो नहीं खिलाया है? उसकी बात सुनकर तो मिंसी हंसने लगती है और फिर सेल्चन भी हंसने लगता है। मतलब कि ये एक जोक था कि नाना उसे टेक्स्ट करके सेओनवो को दोबारा से एट्थ बारी पूरी करने के लिए बेसमेंट में बुलाती है। वो वहाँ जाकर उससे बोलता है कि अगर कुछ कहना था तो पहले कह देती। तो बोलती है कि सचमुच में क्या सबके सामने? तो सोनू बोलता है क्यों कुछ खास था? तो बोलती है सचमुच में तुम्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा है या फिर ना समझने का नाटक कर रहे हो। और फिर इसकी चुप्पी पर इससे पूछती है कि मेरी टेन बारियां एक्सपायर कब हो रही हैं, जिस पर सोनू बोलता है कि बस आज ही रात। जिसको सुनकर तो वो रोने लगती है कि मतलब मेरे तुम्हारे दरमियान जो एक लाइन थी बस वो ऐसे ही हमेशा के लिए रह जाएगी, मैं इसे कभी भी क्रॉस नहीं कर पाऊंगी। मतलब कि बेचारी बोलना चाहती थी कि तुम कभी नहीं जान पाओगे कि किम नाना तुम्हें कितना चाहती है। और फिर बोलती है कि चलो इस बारी को तो अच्छे से यूज करते हैं। अंदर से गिटार लाकर उसे इसके लिए लास्ट सॉन्ग सिंग करने को बोलती है, पर वो मिनसई के हाथों लोटा बैठा था और इससे पूछता है कि जो सॉन्ग मैं सिंग करना चाहता हूँ क्या इसे ही सिंग कर लूँ? वो बोलती है ठीक है कर लो। फिर सॉन्ग में भर भर कर अपने जज्बात बाहर निकालता है। किम नाना को भी पता चल जाता है कि किसकी यादों में लोटा बैठा है। वो उस पर गुस्सा करती उठकर वहाँ से चली जाती है। पर परवाह किसको थी इसकी, वो तो फिर भी मिनसई को याद करके हल्का हल्का रोते हुए सिंग करता रहता है आखिर तक। किम नाना रोती हुई घर वापस लौट जाती है। फिर शो की ब्रॉडकास्टिंग का दिन आ जाता है। मिनसई घर से रेडी होकर निकलती हुई अपनी मोम को इसके लिए प्रे करने और ऑनलाइन वोट करने का बोलकर वहाँ से चली जाती है। सब लोग वेटिंग रूम में बैठकर अपने इंस्ट्रूमेंट्स को ठोक बजाकर चेक करने पर लगे हुए थे। इधर सेओलचन और सेओनवो मिनसई के साथ अपने अलग मजे लगा रखे थे। मिनसई इन दोनों की हरकतों से शर्मिंदा होकर बाहर निकल जाती है कि बाकी लोग क्या सोचेंगे। और हैरान थी कि सेओलचन तो चलो था ही ऐसे, पर सेओनवो ने बच्चों के जैसे हरकतें करना कब शुरू की? ये सिर्फ तो सेओलचन की आदत थी। इधर मिनसई घूमती घामती इस शो की राइटर के रूम के बाहर पहुंच चुकी थी, जहां वो अपने एक और साथी को जूसो के अपसेट होने के बारे में बता रही थी कि वो जी हाँ मतलब कि एडम के बारे में वीसीआर शो पर करना चाहता था, पर माजून ही के हाथों इसकी शामत आई। मैंने तो उसे पहले ही बोला था कि मत करो, मगर उसने खुद की बेइज्जती को आवाज लगाई थी।
इधर मिनसई को ढूंढते ही वो दोनों भी इसके पीछे पहुँच जाते हैं। इधर मिनसई उनको अपने बारे में बातें करते सुनकर वहाँ पर रुक जाती है। राइटर का साथी उससे पूछ रहा था कि मिनसई का क्या सीन है, जिस पर वो राइटर बोलती है, इसकी कहानी भी बहुत ही अलग है। उसके डैड का कार में एक्सीडेंट हो गया है कि छह साल पहले जब ये एक्सीडेंट हुआ था तो इसे न्यूज़ आर्टिकल्स में छापा गया। इधर मिनसई को वो सारा सीन याद आने लगता है कि उस दिन उसके डैड कितने ज़्यादा गुस्से में थे और ओवर स्पीड कर रहे थे। मिनसई के रोकने के बावजूद भी वो रुक नहीं रहे थे। मिनसई उस सभी सीन को याद करते हुए नीचे गिरकर रोने लगती है। वो दोनों भी हैरान खड़े थे। फिर मिनसई वहाँ से भाग जाती है। सोलचन इसके पीछे पीछे भागता है और सोलचन की फैंस इसे घेर लेती है। फिर वो हायोंग को साथ लेकर इसे ढूँढने निकलता है। वो एडम के घर पर भी नहीं थी। फिर एडम इसे याद दिलाता है उस पार्क के बारे में जहाँ पर मिनसई से वो मिला था। वो वहाँ पर जाता है तो वो उसे वहाँ पर रोती हुई बैठी दिख जाती है। वो उसके पास जाकर बैठ जाता है। वो खूब दिल भर कर रोती रहती है और इधर सब लोग इनके लिए वरीड थे। शो स्टार्ट हो जाता है। इधर नमडू आकर सोनवो को बताता है कि आल्फा वन ग्रुप ने अपने हिडन कार्ड में किसी डेनियल पार्क को डाल रखा था। फिर उससे पूछता है कि वो कौन है। सोनवो बताता है कि वो इंग्लैंड से आया ट्रांसफ़र स्टूडेंट है। माजून ही लोगों के स्टेज पर आते ही क्राउड का शोर ही शोर था। इनकी परफॉर्मेंस स्टार्ट हो जाती है और वो लोग बहुत ही अच्छे से परफॉर्म कर रहे थे और खासकर इनके ग्रुप में वो ट्रांसफ़र स्टूडेंट डैनियल पार्क बहुत ही ज़्यादा अच्छे से परफॉर्म कर रहा था। इधर वो सब लोग कलर बार वाले भी इनकी परफॉर्मेंस देखकर दंग बैठे थे और साथ में इन दोनों के वहाँ पर न होने पर परेशान थे। सियोन वो बाहर जाकर इनको देखने जाता है। सेओलचन मिनसे को अपने साथ ले आया था और फिर दोबारा से फैंस में फंस गया था। फिर जान छुड़ाकर भागता हुआ अंदर आता है और हैप्पी हैप्पी इनको बताता है, देखो मैं आ गया हूँ। और वो सब लोग उसे देखकर हैरान होते हैं कि अपने साथ कैसे लाए हो। वो मुड़कर देखता है तो उसके साथ वही साइको गर्ल थी और सेओलचन को समझ में आ जाती है कि भीड़ में गलती से भागते हुए मिनसई का हाथ छूट गया था। फिर साइको गर्ल ने उसका हाथ पकड़ लिया होगा। फिर सियोन वो मिनसई को लेकर वहाँ पर आ जाता है और सेओलचन को बोलता है कि आइंदा से मिनसई का ख्याल रखना, इसका हाथ पकड़ कर रखना। फिर वो लोग भी स्टेज पर परफॉर्म करने के लिए पहुँच जाते हैं। इनकी परफॉर्मेंस भी एकदम मस्त रहती है। सब लोग बहुत अच्छे से खोकर अपनी परफॉर्मेंस देते हैं। इनकी परफॉर्मेंस पर भी सब लोग भर भर कर क्लैप कर और शाउटिंग करते हैं। मतलब कि एकदम शानदार परफॉर्मेंस रहती है इनकी भी। और लास्ट पर स्टेज पर परफॉर्म करते करते मिनसई इतना क्राउड देख कर तो रोने लगती है, उसे अपने डैड की याद आ जाती है। फिर सबसे पहले मिनसई अगले दिन एडम के पास जाती है। एडम के पूछने पर उसे गेस करने को बोलती है कि हम जीते हैं या हारे हैं। और उसके फेस एक्सप्रेशन से एडम को पता चल रहा था कि वो लोग बैटल विन कर चुके हैं। इधर सियोन वो लास्ट पर किम नाना की उसे दी गई वही जैकेट पहन लेता है और उसे पहनकर बोलता है कि एकदम मेरे साइज़ की है, मुझे वैसे विश्वास नहीं था और फिर मुस्कुराने लगता है। यहाँ पर इस स्टोरी का हैप्पी हैप्पी एंड हो जाता है और बाकी लास्ट पर बस थोड़ा बहुत बताया जाता है कि सबके बीच में क्या और कैसे कब शुरू हुआ, जो कि हम लोग पिछले एपिसोड्स में देख चुके हैं डिटेल में। और बताया जाता है कि जब सबका एक ही शौक और एक ही ड्रीम यानी कि म्यूजिक के रिलेटेड था, तो इस चीज ने इन सभी लोगों को आपस में मिला दिया था। तो बाकी लवली buddies, अगर आप लोगों को स्टोरी अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। तो बस थोड़ी सी देरी के बाद फिर मिलते हैं बहुत जल्द एक नई वीडियो के साथ। तो तब तक के लिए मेरे चैनल को मजीद ड्रामास के एक्सप्लेनेशन के लिए जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching lovely buddies.